हेलो दोस्तों, आज बनाएंगे बहुत ही टेस्टी और इजी रेसिपी। वीडियो को पूरा देखिएगा, रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। और मुझे सपोर्ट करने के लिए प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए बनाते हैं। ये मैंने लिया है एक कप मैदा, दो कच्चे आलू। अब सबसे पहले आलू के पीस काट लेंगे। ये मैंने आलू के पीस काट लिए हैं। अब इसको डालेंगे एक मिक्सर जार में। थोड़ा सा पानी डाल के इसका पेस्ट बना लेते हैं। अब आलू का पेस्ट बन गया है। अब इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे एक बॉल में। ये देखिए फाइन पेस्ट बन गया है। फिर भी अगर आलू के टुकड़े रह जाएं तो छलनी से छान लीजिए। अब एक मोटे तले का भगोना ले लेंगे। इसमें डालेंगे मैदा। मैदा में पानी डाल के इसका घोल बनाएंगे। मैदा को अच्छे से घोलना है, एक भी लम्स न पड़ने पाए, यानी कि गांठें न पड़ने पाए। ये देखिए मैदे का घोल बन गया है। इसमें मैंने धीरे धीरे करके एक कप पानी डाल के घोला है। अब इसमें डालेंगे आलू का पेस्ट जो मैंने पीस के रखा था। थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। अभी अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें डालेंगे पानी, क्योंकि अभी ये बहुत गाढ़ा है। चार कप पानी डाल लेते हैं। एक कप पानी मैंने मैदा घोलने में डाला था और चार कप अभी डाल लिया। टोटल पाँच कप पानी हो गया है। पानी डालने के बाद अच्छे से घोल लेते हैं। अब इसमें नमक डाल लेंगे। नमक थोड़ा सा डालेंगे क्योंकि papad सूखने के बाद नमक ज़्यादा हो जाता है। एक चौथाई चम्मच अजवाइन डाल लेंगे। अच्छे से मिला लेंगे। अब चलते हैं गैस की तरफ। अब गैस में मैंने भगोना रख दिया है। गैस को ऑन करके मीडियम फ्लेम में कर लिया है। इसको लगातार चलाते रहेंगे जिससे नीचे जले नहीं, अच्छे से पक जाए। इसको पकने में दस मिनट के आसपास समय लग जाता है।
अब ये देखिए इस तरह से गाढ़ा हो गया है और अच्छे से पक भी गया है। अब गैस को ऑफ कर देंगे। इसको दस मिनट ठंडा होने देंगे। दस मिनट हो गए हैं, ये थोड़ा थोड़ा ठंडा हो गया है। पूरी तरह ठंडा नहीं करना है, नहीं तो पापड़ बनाने में परेशानी होगी। अब मैंने एक प्लास्टिक शीट बिछा लिया है, इसको तेल से ग्रीस कर लेते हैं। अब दाल वाले चम्मच से थोड़ा थोड़ा डाल के फैला लेंगे। पापड़ का शेप दे देंगे गोल गोल। थोड़े से मोटे फैलाएंगे क्योंकि सूखने के बाद पापड़ पतले हो जाते हैं। मैं इनको पंखे की हवा में सुखाऊंगी क्योंकि मेरे यहाँ धूप नहीं आती है, लेकिन अगर आपके यहाँ धूप आती हो तो आप धूप में सुखाइए, जिससे पापड़ अच्छे सूख जाते हैं, कलर भी अच्छा आ जाता है और एक ही दिन में सूख भी जाते हैं। पंखे की हवा में दो दिन लग जाते हैं। अब सारे पापड़ फैल गए हैं। अब पंखा चला के छोड़ देंगे। दो दिन बाद मिलते हैं। दो दिन हो गए हैं, पापड़ अच्छे से सूख गए हैं। अब इनको एक प्लेट में उठा लेते हैं। इनको फ्राई कर लेंगे। गैस में मैंने तेल रख दिया है गरम होने को। गैस को ऑन करके मीडियम फ्लेम में कर लिया है। तेल को गरम होने देंगे। तेल गरम हो गया है। अब एक एक पापड़ डाल के भून लेते हैं। ये देखिए कितना अच्छा फूल रहा है, अपने साइज़ का दुगना हो गया। बहुत सॉफ्ट लगता है खाने में। ये देखिए दूसरा भी भुन गया। इसी तरह सारे भून के तैयार कर लेंगे। ये मैदा आलू का mix papad बनके तैयार है। आप भी बनाइएगा, बहुत टेस्टी लगते हैं और आसानी से बन भी जाते हैं। मेरा पापड़ बनाने का तरीका पसंद आए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।